1. What is the primary purpose of a primer in makeup? Makeup में primer का प्राथमिक उद्देश क्या है? A. रंग जोडने के लिए B. मेकप सेट करने के लिए C. एक चिकना आधार बनाने और मेकप की दीरगाईूं में सुधार करने के लिए D. मेकप हटाने के लिए To which product is used to cover imperfections and even out skin tone खामियों को छुपाने और द्वचा का रंग एक समान करने के लिए किस उत्पात का उप्योग किया जाता है A. शर्माना B. फाउंडेशन C. छुपाने वाला D. सेटिंग स्प्रे 3. वाट टाइप उफ प्रॉडाक्ट इस तिपिकली यूस्ट तो ब्राइटन अंडर दी आइज and cover dark circles आंखों के नीचे चमक लाने और काले घेरों को धखने के लिए आम तौर पर किस प्रकार के उत्पात का उप्योग किया जाता है a. फांदेशन b. चौंसेलर c. पौडर d. हाइलाइट 4. वाइट पॉपस ओफ सेटिंग पाउडर पाउडर जमाने का मुख्य उद्देश क्या है a. फांदेशन सेट करने और चमक नियंत्रत करने के लिए b. गालों पर रंग भरने के लिए c. त्वचा को प्राइम करने के लिए d. चहरे को हाइलाइट करने के लिए 5. विच प्रॉड़क्ट इस उस्टो अड़ कलर तो दे चीक्स और क्रिएट अ हेल्दी ग्लो गालों पर रंग लाने और स्वस्चमक पैदा करने के लिए किस उत्पात का उप्योग किया जाता है a. हाइलाइटर b. ब्रॉंजर, c. ब्लश d. फांडेशन 6. वाट इस दे फंक्शन ओफ ब्रॉंजर इन मेकाप मेकाप में ब्रॉंजर का क्या कार्या है a. मीम स्थापित करने के लिए b. गर्माहत और सूरज की रोशनी वाली चमक जोडने के लिए c. चीक बॉन्स को हाइलाइट करने के लिए d. दोशों को धखने के लिए d. दोशों को धखने के लिए 7. विच प्रॉड़क्ट इस यूज़ तो डिफाइन दी आइस और एन्हांस देर शेफ आखों को परिभाशित करने और उनके आकार को निखारने के लिए कि सुथपार का उप्योग किया जाता है a. काजल b. आईलाइन c. आईशेडो d. प्रोपेंसिल 8. वाट इस दे प्राइमरी पॉपस ओफ मस्कारा काजल का प्रात्मिक उद्देश क्या है a. पलकों को लंबा और काला करने के लिए b. भौहें परिभाशित करने के लिए c. होटों पर रंग लाने के लिए d. मेकप सेट करने के लिए 9. विच प्रोड़क्ट इस उस तु फिल इन शेप ली आईपोस भौहों को भरने और आकार देने के लिए किस उत्पात का उप्योग किया जाता है a. आईलाइनर b. काजल c. प्रोब पेंसिल या पाउडर d. फाउंडेशन 10. वाट टाइप अफ प्रोड़क्ट इस उस तु क्रिएट अ जूए ग्लोइंग लुक उन दा हाई पॉइंस उप्योग किया जाता है a. फाउंडेशन b. सेटिंग स्प्रेज c. शर्मान d. हाईलाइटर